कौन था वो शख्स जिसने ठुकरा दिया था पद्म भूषण? आखिर क्या थी वो वजह? क्यों परेशान था ये बिजनेसमैन? पद्म पुरस्कारों की जब बात होती है तो मन में गहरा सम्मान का भाव जग जाता है. यह सम्मान किसी भी भारतीय के लिए बेहद गौरव की बात है. देखा जाए तो यह पुरस्कार किसी भी भारतीय को मिल सकता है, क्योंकि इसमें जाति, व्यवसाय, स्थिति या लिंग का भेद बिल्कुल भी नहीं किया जाता है. भारत में कई ऐसे कई कारोबारी घराने भी हैं जिनके यहाँ कई पीढ़ियों को यह पुरस्कार मिला है. लेकिन आपको पता है, एक शख्स ऐसा भी था जिसने पद्म भूषण लेने से ही इनकार कर दिया था. यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये बात सौ प्रतिशत सच है. सबसे खास बात तो यह है कि इस दिग्गज बिजनेसमैन को बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही इस सम्मान को देना चाहती थी, लेकिन इस दिग्गज बिजनेसमैन ने इसे लेने से ही मना कर दिया था. चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर वो दिग्गज बिजनेसमैन था कौन. दरअसल भारत के दिग्गज उद्योगपति और आनंद महिंद्रा के चाचा केशब महिंद्रा वो शख्स थे जिन्होंने इस सम्मान को ही लेने से मना कर दिया था. आपको बता दें, केशब महिंद्रा का बारह अप्रैल दो हज़ार तेईस को निधन हो गया था. उनकी उम्र निन्यानवे साल थी. बताया जाता है साल दो हज़ार दो में महाराष्ट्र की विलासराव देशमुख के नेतृत्व वाली कांग्रेस Ncp सरकार ने पद्म भूषण के लिए केशब महिंद्रा का नाम दिया था और Atal bihari vajpayee की एन डी ए सरकार ने इस सुझाव को स्वीकार भी कर लिया था, लेकिन उद्योगपति ने इस पुरस्कार को लेने से ही मना कर दिया था. आखिर क्या थी वो वजह जिसकी वजह से केशब महिंद्रा ने इस पुरस्कार को लेने से मना कर दिया था? चलिए हम आपको वो वजह भी बता देते हैं. केशब महिंद्रा ने उन्नीस सौ सैंतालीस में अपने पिता की कंपनी में काम शुरू किया था. वो साल उन्नीस सौ तिरसठ में महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन बने थे और इस पद पर दो हज़ार बारह तक रहे थे. साल उन्नीस सौ चौरासी में वो उस यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड के गैर कार्यकारी अध्यक्ष थे, जिसके भोपाल संयंत्र से दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को घातक गैस का रिसाव हुआ था और उस गैस रिसाव से हजारों लोगों की मौत हो गई थी. The Sunday guardian में प्रकाशित सुब्रता भट्टाचार्य के एक आर्टिकल के मुताबिक सी बी आई की तरफ से दायर चार्जशीट में महिंद्रा को you C I L के आठ शीर्ष पदाधिकारियों में नामित किया गया था. इसकी वजह से साल दो हज़ार दस में उन्हें कोर्ट ने दोषी मानते हुए दो साल की सजा भी सुना दी थी. हालांकि सजा के कुछ घंटों के अंदर ही उन्हें उच्च न्यायालय से जमानत जरूर मिल गई थी और मजिस्ट्रेट के आदेश के खिलाफ अपील तब से भोपाल सत्र न्यायालय में लंबित है. पद्म भूषण सम्मान की घोषणा के बाद केशब महिंद्रा ने तत्कालीन उप प्रधानमंत्री लालकृष्ण आडवाणी को एक पत्र भी लिखा था. आडवाणी तब गृह मंत्री भी थे और पद्म पुरस्कारों की प्रक्रिया उन्हीं की देखरेख में पूरी हुई थी.
इस पत्र में महिंद्रा ने सरकार को धन्यवाद दिया और कहा कि चूंकि वह सी बी आई की ओर से दायर एक मामले में आरोपी हैं, इसलिए शायद उनका पुरस्कार सूची में होना बिल्कुल भी ठीक नहीं था और अनुरोध किया था कि पुरस्कार वापस लिया जाए। यह अब तक का एकमात्र अवसर है जब किसी पद्म पुरस्कार विजेता ने सत्यनिष्ठा के आधार पर सम्मान लेने से इनकार कर दिया था। उम्मीद है आपको अब यह तो पता चल ही गया होगा कि आखिर वो शख्स कौन था जिसने पद्म भूषण लेने से इनकार कर दिया था। ऐसी रोचक खबरों को देखने के लिए देखते रहिए वनइंडिया प्लस।